तो हाई दोस्तों कैसे आप लोग आप लोग कर स्वागत है अमारे न्यू रुक चैनल वी मेंश हलो दोस्तों मैं हूँ पाट्थिब मैं हो प्रितम मैं हूँ प्योश तो दोस्तो आज हम लोग बहुत सारी इंट्रेस्टिंग पैक्ट आप लोग के साथ शेयर करना चाहेंगे तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तो आप सभी लोग तो जानते हैं कि हर देश के रूस काफी ज़यदा डिफरेंट होते हैं कुछ देश्के बहुत ही जढ़ै तो कुछ देश्के रूस बहुत ही जढ़ा मजेदा और घ्षळे नहीं होते हैं सो दोस्तो आज में आपको इसी बहुत ही खतर्नाग रूस के बारे में आपको बता हमें सो चलिए शुरू करते हैं पैक नमबर फाइब, साउदी अरविया, मिडिलिस्ट का ये देश ऐसे तो बहुत ही तरक्टी कर रहा है, और आप लोग तो जानते हैं कि यहां के आद भी बहुत ही आमीर होते हैं, लेकिन इस देश में बहुत ही स्ट्रिक रूल्स पालन करे जाते हैं, इस देश में महिलाय गारी नहीं चला सकती, जी हां दोस्तों, महिलाय गारी नहीं चला सकती, और किसी भी गैर मर्द के साथ बात भी नहीं कर सकती, अगर वो ऐसा करते हुए पकड़ी जाए, तो उसे मौत की सजा भी सुनाई जा सकती है, पैक नमबर फोर, क्यूबा, क्यूबा होलिड़े डिस् जिंदेगी जेल में कटाने भी पर सकती है, पैक नमबर फी, सिंगापूर, दोस्तों, सिंगापूर एशिया का सबसे बड़ा डेवलोप कंट्री में से एक है, यह कंट्री खुबसूरत तो बहुत है, लेकिन इस देश में आपको छोटी से छोटे गलती पर भी बैन लगाय जा सकता है, इस देश में कोई भी आदमी सड़क गंदा नहीं कर सकता, सिगरेट नहीं फूख सकता, और ना ही बस में खाना खा सकता है, इसके इलावा टोइलेट में पानी ना डालने पर आपको जेल भी हो सकती है, पैक नमबर वान, नौर्थ कोरिया, दोस्तों, आप इंटरनेट नहीं चला सकते, इस देश में कोई भी लोग जीन्स नहीं पहन सकते, अगर इस देश में कोई भी अपरात करते हुए पकड़ा जाए, तो उसकी सजा उसके पड़िवार की तीन पीडियों तक भी मिल सकती है, तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, बने रहे हमारे नेक्ष्ट फेक्ट हमारे दोस्त पार्ठिव के साथ है, और इसमें इतने लोग दर्शन करने आते हैं कि इस भीर को स्पेस से भी देखा जा सकता है पैक नमबर 4 गाइस क्या आपको पता है कि लखनों का सिटी मॉन्टेशरी स्कूल छात्रों के मामले में दुनिया का सबसे बड़ा स्कूल है जी हाँ दोस्तों दुनिया का सबसे बड़ा स्कूल इसमें करीब 25,000 से भी जादा छात्रा पड़ते हैं इसे गिनिश बूक और वा कहानियों में लिखा था अब ये कही बार प्रूब भी हो चुका है पैक नमबर 2 हिमाचल प्रदेश के चैयाल में दुनिया की सबसे उची क्रिकेट ग्राउंड मोजो दे ये सी लेबल से करीब 2400 मीटर की उचाई में पैक नमबर 1 दोस्तों आप लोगोंने देखा ही होगा कि कोई भी चीज हम जब खरीबने जाते हैं उसमें MRP लिखा होता है जो बेसिकली किसी भी चीज की कीमत को दर्शाता है लेकिन शायद आपको पता नहीं होगा कि भारत दुनिया का एक अकेला देश है जहां हर किसी चीज पर MRP पाया जाता है दोस्तों यह थे मेरे कुछ अमेजिंग फैक्ट अब मिलते हैं मेरे दोस्त यूज के साथ दोस्तों आप सब लोग को क्रिकेट खेलते हैं लेकिन क्या आप लोगों को क्रिकेट के बारे में कुछ इंट्रेस्टिंग फैक्ट मालूम है तो आज मैं आप लोगों को क्रिकेट के बारे में कुछ 5 अमेजिंग फेक्ट बताने वाला हूँ तो चलिए शुरू करते फेक्ट नमबर 5 Australian bowler Peter Sidil is the only bowler to take a hat-trick on his birthday फेक्ट नमबर 4 on the morning of 11 November 2011 South Africa needed 111 runs to win at 11.11 a.m. Fact number three Lala Amarnath is the only bowler to dismiss Don Bradman hit cricket in test cricket Fact number two Sahih Dapridi used Sachin Tenzelkar's bet to hit the fastest ever ODA century Fact number one on 12 January 1964 Indian spinner Papu Nathkarni bold 21 consecutive Maddenovers vs England at Chennai ये था cricket के बारे में कुछ amazing fact तो मिलते हैं मेरे दोस्त सुमित के साथ तो दोस्तो आज मैं बताने वाला हूँ बेन के संबन्दी कुछ ऐसे fact जो आपने इसाइदी कभी सुने होगी तो चलिए शुरू करते हैं Fact number five तो दोस्तो आपने बल्ब तो देखा ही होगा क्या आपको मालूम है हमारा दिमाग 12-25 वाट विजली उत्पन कर सकती है इतनी विजली कि वे एक बल्ब को जला जा सकता है Fact number four आपने तो देखा ही होगा कि हमें हमारे बचपन की यादे कुछ भी याद ने रहती क्यूंकि बचपन के कुछ साल हमें याद इसलिए ने रहते क्यूंकि उस समय तक हिपो केमपस डेवलोब नहीं होता ये किसी चीज को याद रखने के लिए जरूरी होता है Fact number three दोस्तो आपने चॉकलेट तो खाया ही होगा पर आपको ये मालूम है कि चॉकलेट की खुशबू से दिमाग में ऐसी तरंगी उत्पन होती है जिन से मनुस्या आराम महसुस करता है Fact number two ऐसे तो हमारा दिमाग बहुत ही शक्ति सालिय वस्तु है पर आपको ये मालूम है कि दिमाग पुड़े शरीर का केवल 2% होता है लेकिन ये पूरी बोडी का 20% कून और ऑक्सीजन अकेली ही इस्तेमाल कर लेता है Fact number one आपने तो एलवर्ट आइंस्टाइन का नाम सुना ही होगा क्या आपको मालूम है आइंस्टाइन की दिमाग सामान्या इंसानों के दिमाग से 10% छोटा था हालाकि उनके दिमाग में नीरोन डेंसिटी सामान्या इंसान से काफी ज्यादा थी है मजा आया तो दोस्तो ये थे हमारे कुछ अन्नून और अमेजिंग फेक्ट अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होंगे अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तो वीडियो को लाइक, शेर, कॉमेंट और हाँ सबसे इंपोर्डेंट सस्क्राइब करना मुद भूले सस्क्राइब करके औल नोटिफेकेशन का बेल प्रेस कर दीजे ताकि आप लोग को हमारी लेटेस अपडेट मिलती रहे तब तक के लिए बाई